नमस्कार किसान साथियों, मैं आपका दोस्त नरेंद्र पोरवाल आपके अपने YouTube channel desh ki Saan hamare kisan में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। किसान साथियों, वैसे तो हमने प्याज की नर्सरी तैयार करने से लेकर रोपाई और अंत तक की सभी जानकारियां डाल रखी हैं, पर अभी किसान भाइयों के सवाल हैं कि हमारे खेतों में जो प्याज की रोपाई की है उसमें काफ़ी खरपतवार उग आए हैं, उनका हम निदान कैसे करें या उनको समाप्त कैसे करें। तो आज के वीडियो में जो प्याज में खरपतवार नियंत्रण में कौन कौन सी दवाइयाँ लगती है, कितनी मात्रा में लगती है, कब डालनी है, क्या सावधानी रखनी है, या निंदाई के माध्यम से अगर खरपतवार निकाल सकते हैं तो कैसे निकालना है, उसकी तमाम जानकारियाँ इस वीडियो में हम देने वाले हैं। और खरपतवार नाशक के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, क्या प्याज की फसल में प्रभाव पड़ता है, उसकी तमाम जानकारियाँ नए तरीके से आज के वीडियो में देने की कोशिश करेंगे। तो आप पूरी जानकारी के लिए वीडियो को पूरा अंत तक देखें, जिससे आपको पूरी जानकारी समझ में आए। वीडियो पसंद आए, हमारी मेहनत पसंद आए तो लाइक जरूर करें, जिससे हमारा हौसला बढ़ सके और ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक व्हाट्सअप, फेसबुक और अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर शेयर भी जरूर करें, जिससे वह भी इस जानकारी का लाभ ले सके और हमारी मेहनत सफल। और खेती से संबंधित, मंडी भाव से संबंधित तमाम जानकारियाँ, चाहे प्याज लहसुन की खेती हो, प्याज लहसुन का भंडारण हो या मंडी भाव से संबंधित सभी जानकारियाँ जल्दी से जल्दी प्राप्त करने के लिए चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और पास में लगा घंटे का बटन भी जरूर दबा दें, जिससे हम जो भी जानकारी डालेंगे वह बिना देरी के आप तक जल्दी से जल्दी पहुँच जाएगी। तो आइए जानकारी शुरू करते हैं। किसान साथियों, प्याज की रोपाई करते समय अगर हम पेंडामेथिलिन दवाई का उपयोग करते हैं, जिसकी जानकारी भी हमने प्याज की रोपाई करते समय दी थी, अगर आपने वह देखकर कर लिया होगा तो आपके यहाँ पर खरपतवार बिल्कुल भी नहीं उगा होगा और उगा भी होगा तो कम मात्रा में होगा, जिसको कि आप निंदाई गुड़ाई के माध्यम से निकलवा सकते हो। अगर आपके यहाँ पर कम खरपतवार है, बिल्कुल निंदाई गुड़ाई जैसा है, तो आप उसमें फिर दवाई का स्प्रे ना करें, क्योंकि दवाई से खरपतवार के साथ साथ जो है फसल को भी झटका लगता है और आठ से दस दिन उसकी ग्रोथ को प्रभावित करती है दवाई। तो इसलिए अगर आपके यहाँ पर कम खरपतवार है तो आप निंदाई गुड़ाई की सहायता से जो है खेत की खुदाई करवाए और उसके अंदर जो खरपतवार है वो निकलवा कर बाहर करवाए, जिससे कि दवाई का खर्चा भी नहीं लगेगा और कम खर्चे में निंदाई हो जाएगी। परंतु अगर ज़्यादा मात्रा में आपके यहाँ पर खरपतवार है तो फिर निंदाई गुड़ाई में काफ़ी खर्चा लग जाता है और अगर खरपतवार सही समय पर कंट्रोल ना किया जाए तो वो फसल के उत्पादन को, क्वालिटी को प्रभावित करता है और उसकी चाल को रोक देता है, क्योंकि उसके पोषक तत्व तो सारे खरपतवार खा जाता है। तो ऐसे समय में आपको जो है रासायनिक दवाइयों का सहारा लेना पड़ेगा। अब रासायनिक दवाइयाँ कब डालनी है अगर उसकी बात करें तो किसान साथियों, लगभग हम जब दूसरी सिंचाई या गारवण दे देते हैं उसके बाद में हमारी फसल 20 से 25 दिन की अवस्था में आ जाती है और आप देख रहे हो स्क्रीन पर उस प्रकार की आपकी फसल हो जाएगी। तो ऐसी अवस्था में आने पर और जब खरपतवार दो से तीन पत्ती का हो, जो कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हो, तब आपको खरपतवार नाशक का स्प्रे करना है, जिससे कि पूरा रिजल्ट मिलेगा।
और आपका खरपतवार जड़ से समाप्त होगा। कुछ किसान भाई क्या करते हैं, खरपतवार को बड़ा कर लेते हैं, उसके बाद स्प्रे पे स्प्रे करते जाते हैं, फिर भी उनका खरपतवार समाप्त नहीं होता क्योंकि उसकी जड़ें काफ़ी मोटी हो जाती हैं और उसका ऊपर का हिस्सा जल जाता है और वापस से वह फूटान डबल स्पीड से करने लगता है। इसलिए खरपतवार जब दो से तीन पत्ती या चार पत्ती का हो तभी अपने को खरपतवार नियंत्रण के लिए जो है दवाइयों का उपयोग कर लेना चाहिए। अब खरपतवार प्याज में अधिकतर कौन कौन से उगते हैं, तो किसान साथियों अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग खरपतवार होते हैं। जैसे कि सबसे मुख्य समस्या किसान भाइयों की जो मेथा खरपतवार है वह काफ़ी जगह होता है। उसके साथ में गाजर घास, चिरबोटा, उसके अलावा भी कई सारे खरपतवार हैं, जैसे कि जो गुल्ली डंडा घास है, इंदर जऊ है, ये काफ़ी मात्रा में किसान भाइयों को परेशान कर रहे हैं और यह सही समय पर अगर कंट्रोल नहीं किए जाए तो फिर बाद में इन्हें कंट्रोल करना काफ़ी मुश्किल होता है। तो किसान साथियों ये तो हो गई खरपतवार के परिचय की बात और कब आपको दवाई डालनी है उसकी बात। अब कौन-कौन सी दवाई डालनी है, तो किसान साथियों अगर आपके यहाँ पर चोड़ी और सकरी पत्ती दोनों की खरपतवार जो है प्याज की फसल में उग रही है तो उसके लिए आप सी एन बायोटेक की जो वीड सुपर के नाम से आती है वो काफ़ी कारगर साबित हो रही है प्याज की फसल में, उसका स्प्रे कर सकते हो, जो कि सुपर वीड सी एन बायोटेक की आती है, उसका स्प्रे आपको करना है। उसका स्प्रे भी आपको 20 दिन की अवस्था पर करना है और उसकी अगर मात्रा की बात करें तो 60 एम एल प्रति बीघा और आप 120 एम एल जो है प्रति एकड़ के हिसाब से उसकी मात्रा लेकर 80 लीटर प्रति बीघा पानी और 150 लीटर प्रति एकड़ की मात्रा पानी की लेकर आपको स्प्रे करना है, जिससे कि चोड़ी पत्ती और सकरी पत्ती दोनों की खरपतवारें समाप्त हो जाएगी और बिल्कुल जड़ से समाप्त हो जाएगी। अब इसमें आपको ध्यान यह रखना है कि अगर जो गुल्ली डंडा घास बड़ी हो गई है तो उसमें आप जो क्लोडिनोफॉप के पाउच आते हैं वह भी ऐड कर सकते हो। अगर गुल्ली डंडा घास छोटी है तो वह सिंगल जो सी एन बायोटेक की दवाई है सुपर वीड, उससे भी समाप्त हो जाएगी। उसके अलावा अगर जो चोड़ी पत्ती की जो घास होती है जिसमें कि गाजर घास, चील और मेथा ये सब बड़े हो गए हैं या ज़्यादा मात्रा में है तो आप इसमें ऑक्सीफ्लोरफेन जो आती है, जो कि अडामा कंपनी के गोल के नाम से इसमें भी आती है, ड्यूपोंट की गोल के नाम से भी आती है, तो आप उसको लेकर भी जो है ऐड कर सकते हो। इसमें प्रति लीटर पानी में जो है आधा एम एल आपको दवाई वह भी लेकर साथ में ऐड कर लेनी है, यानी कि पच्चीस से तीस ग्राम, पच्चीस ग्राम बीघा आप वह दवाई भी ले सकते हो, जिससे कि चौड़ी पत्ती की खरपतवारों पर अच्छा रिजल्ट मिलेगा और वह जल्दी समाप्त हो जाएगी और जड़ से समाप्त हो जाएगी। तो ये ऐड कर सकते हो। और अगर सामान्य स्थिति है तो आप सिंगल स्प्रे के माध्यम से भी खरपतवार को समाप्त कर सकते हो। उसके बाद बहुत सारे किसान भाइयों की समस्या है कि जो सी एन बायोटेक की हमने दवाई बताई है यह उनके यहाँ पर उपलब्ध नहीं हो पाती है, तो वह जो अडामा कंपनी की डेकल आती है जिसमें कि ऑक्सीफ्लोरफेन प्लस प्रोपाक्विजाफॉप होता है, वह भी चोड़ी और सकरी पत्ती दोनों की जो खरपतवार होती है उन पर काम करता है। तो उसका भी आप जो स्प्रे 100 एम एल प्रति बीघा और 180 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से उसी पानी की मात्रा में लेकर स्प्रे कर सकते हो। वह भी काफ़ी शानदार रिजल्ट देती हैं, पर उसका रिजल्ट थोड़ा सुपर वीड से हल्का रहता है, तो उसका स्प्रे भी आप कर सकते हो। उसके अलावा अगर बात करें तो आपके यहाँ पर चोड़ी पत्ती की जो समस्या ज़्यादा है तो आप जो है सिर्फ ऑक्सीफ्लोरफेन जो 25% वाली आती हैं वह भी लेकर स्प्रे कर सकते हो। उसकी मात्रा भी आपको 40 एम एल प्रति बीघा के हिसाब से लेकर स्प्रे करनी है। उसके अलावा किसान साथियों, एक डेमो हमने जो धानुका कंपनी की वन किल आती है जो कि काफ़ी कारगर साबित हो रही है, तो उसका भी आप जो है इस्तेमाल कर सकते हो। उसमें भी ऑक्सीक्लोरफेन प्लस जो टर्गा सुपर वाला टेक्निकल आता है वह है, तो वह भी काफ़ी शानदार रिजल्ट देती हैं और खरपतवार को जड़ से समाप्त कर देती हैं। अगर वन किल जो धानुका की है उसकी अगर मात्रा डोज की बात करें तो 200 एम एल प्रति बीघा और 300 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से उसकी डोज जाती है और आप उसे भी 150 लीटर पानी प्रति एकड़ के हिसाब से और 80 लीटर पानी प्रति बीघा के हिसाब से लेकर अगर उपयोग करते हो तो आपको खरपतवारों पर लंबा और अच्छा शानदार रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो किसान साथियों, तीन से चार दवाई बताने का मकसद यही होता है कि हमने इन सभी का उपयोग कर रखा है, हमारा इन पर विश्वास है। और तीन दवाइयाँ इसलिए बताई हैं क्योंकि किसी क्षेत्र में कोई दवाई नहीं मिल पाती है और हम सिंगल दवाई का जो है आपको बताते हैं और वह आपको नहीं मिल पाती है तो आप बार बार परेशानी का सामना आपको करना पड़ता है। इसलिए तीन से चार दवाई बताते हैं, उनमें से आपको जो भी मिल जाए सभी बेस्ट हैं। चाहे आप सी एन बायोटेक की सुपर वीड ले लीजिए या आप अडामा कंपनी की डेकल ले लीजिए या धानुका कंपनी की वन किल ले लीजिए, सभी का रिजल्ट शानदार है। पर गारंटी यही है, शर्त यही है कि आपको समय पर इसका उपयोग करना है। ज़्यादा खरपतवार बड़ी होने के बाद में कोई भी दवाई अच्छा नियंत्रण नहीं कर पाती है। तो अगर समय पर आप उपयोग करते हो तो धानुका की जो वन किल है वह भी सबसे बेस्ट अभी साबित हो रही है, तो उसका भी उपयोग कर सकते हो। उसकी एक खासियत है कि वह फसल को झटका बिल्कुल ही कम मात्रा में देती है और अच्छा नियंत्रण और लंबा नियंत्रण खरपतवार पर देती है। यह तो बात हो गई दवाओं की और कब स्प्रे करना है उसकी जानकारी। अब अगर सावधानियों की बात करें तो किसान साथियों, सावधानी आपको यही रखनी है कि जो आपकी कट नोजल होती है उसके माध्यम से आपको स्प्रे करना है, जिससे कि खरपतवार नाशक जो हम डाल रहे हैं वह सीधा जो है खरपतवार के ऊपर गिरेगा और अच्छा और प्रभावी नियंत्रण उसमें आपको देखने को मिलेगा। दूसरी सावधानी की बात करें तो दूसरी सावधानी है कि सिंचाई करने के बाद में जब पर्याप्त नमी खेत में हो तब आपको खरपतवार नाशक का स्प्रे करना है, जिससे कि जो खरपतवार होगा वह जड़ से समाप्त होगा। क्योंकि किसान भाई क्या करते हैं कि पूरे खेत में सिंचाई होने का इंतजार करते हैं और फिर पूरे खेत में एक साथ दवाई का स्प्रे करते हैं, जिससे कि जिधर पहले सिंचाई की थी उधर खेत सूखने लगता है, नमी गायब हो जाती है और उधर दवाओं का प्रभाव कम देखने को मिलता है और जिस साइड गीला होता है उधर ज़्यादा देखने को या अच्छा देखने को मिलता है। तो इसलिए एक असमान जो है नियंत्रण देखने को एक ही खेत में दो तरीके से देखने को मिलता है। तो इसलिए आप जैसे जैसे सिंचाई करते जाएं वैसे वैसे दो से तीन हिस्सों में खेत में दवाई का स्प्रे करें, जिससे कि आपको अच्छा और लंबा नियंत्रण देखने को मिलेगा। और सावधानी की बात करें तो पानी की पर्याप्त मात्रा लेनी है, पानी साफ लेना है आपको, और और जो दवाई की मात्रा है वह भी प्रॉपर लेनी है। उसके अलावा सावधानी की बात करें तो किसान साथियों जो सिलिकॉन बेस्ड चिपको आता है वो वह लेना है आपको। जो सस्ता वाला चिपको आता है वह काफ़ी कम काम करता है और दवाई एडजस्ट उसको नहीं कर पाती है, तो आपको सिलिकॉन बेस्ड चिपको लेकर ही साथ में ऐड करना है। तो ये जानकारी हो गई। उसके अलावा आप अपने हिसाब से जो सावधानियां रखते हो वो तो रखना ही है आपको। वो तो ये थी किसान साथियों खरपतवार नियंत्रण, जो कि प्याज में आपको कैसे करना है, कब करना है, कौन सी दवाई लेनी है और क्या-क्या सावधानी रखनी है, उसके बारे में तमाम जानकारी। आपको जानकारी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आपके कोई सवाल या सुझाव इस जानकारी के बारे में या अन्य किसी जानकारी के बारे में हो तो आप वह भी कमेंट जरूर करें, जिससे हम आपके सवालों के जवाब भी देंगे। आपके कोई सुझाव होंगे तो वह भी ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक पहुंचाने का हम प्रयास करेंगे। और किसान साथियों अगर जानकारी को आपने पूरा देखा है तो जय हिंद कमेंट जरूर करें, जिससे हमें पता चल सके कि कौन-कौन किसान भाई हमारी जानकारी को पूरा अंत तक देखते हैं। चैनल पर खेती से संबंधित, मंडी भाव से संबंधित और भी कई सारी जानकारी डाल रखी है, जैसे कि प्याज की फसल में 30 दिन के बाद कौन सा खाद डालना है, निंदाई के बाद कौन सा खाद डालना है, लहसुन में कौन-कौन से खाद उर्वरक डालने हैं, लहसुन का कंद कैसे मोटा करना है, ऐसी तमाम जानकारी डाल रखी है। आप वह भी जाकर देखें, उन्हें भी लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फिर मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।